हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का बुक हाइव एजुकेटर पर। तो आज हम लोग 11 जुलाई के CURRENT AFFAIRS के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए फिर इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो इसमें जो पहला प्रश्न है वो है कि भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी का नेट प्रॉफिट जून 2020 तिमाही में 14% गिरकर 7008 करोड़ रुपए रहा। तो इसका आंसर है टाटा कंसल्टेंसी सर्विस। तो भारत की सबसे बड़ी software company Tata consultancy service TCS का नेट प्रॉफिट जून 2020 तिमाही में 14% गिरकर 7008 करोड़ रुपए रहा है। साथ ही टीसीएस ने पाँच रुपये प्रति शेयर डिविडेंड देने की घोषणा भी की है। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। जो दूसरा प्रश्न है वो है कि निम्न में से किस बैंक के निदेशक मंडल ने इक्विटी और बॉन्ड दोनों माध्यमों से दस हजार करोड़ रुपए जुटाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो इसका सही उत्तर है पंजाब नेशनल बैंक। तो पंजाब नेशनल बैंक के निदेशक मंडल ने इक्विटी और बॉन्ड दोनों माध्यमों से दस हजार करोड़ रुपए जुटाने के लिए प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस वर्ष अप्रैल में पंजाब नेशनल बैंक में ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया को भी मर्ज किया गया है। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किसने कृषि अवसंरचना कोष के तहत वित्त पोषण सुविधा के लिए केंद्रीय क्षेत्र योजना को मंजूरी दी है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है डी, केंद्र सरकार। तो केंद्र सरकार ने हाल ही में कृषि अवसंरचना कोष के तहत वित्त पोषण सुविधा के लिए केंद्रीय क्षेत्र, केंद्रीय क्षेत्र योजना को मंजूरी दी है, जिससे फसल के बाद बुनियादी ढांचा प्रबंधन और मध्यम लंबी अवधि के ऋण वित्त पोषण की सुविधा मिलेगी। तो अगला जो प्रश्न है, चौथा प्रश्न वो है कि 11 जुलाई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है विश्व जनसंख्या दिवस। तो 11 जुलाई को विश्व भर में वर्ल्ड पॉपुलेशन डे या विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। इस दिवस का उद्देश्य जनसंख्या संबंधित समस्याओं पर वैश्विक चेतना जागृत करना है। सबसे पहले विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई उन्नीस सौ नवासी को मनाया गया था। तो आते हैं अगले प्रश्न पर, पांचवें प्रश्न पर। तो पांचवा प्रश्न है कि भारत के किस राज्य के G. AKASH देश के छियासठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं? तो इसका सही उत्तर है तमिलनाडु। तो तमिलनाडु के चेन्नई के रहने वाले हैं ये। तो तमिलनाडु राज्य के G. AKASH, जिनकी जिनकी एफ I D E rating दो हज़ार चार सौ पंचानवे है, वे देश के छियासठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। ग्रैंड मास्टर का वह सर्वोच्च खिताब होता है जिसे एक शतरंज खिलाड़ी द्वारा अपने करियर में प्राप्त किया जाता है।
तो आते हैं छठे प्रश्न पर। तो छठा प्रश्न है कि इस वर्ष सितंबर में होने वाले एशिया कप को अब जून 2021 में किस देश में आयोजित करने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है श्रीलंका। तो इस वर्ष सितंबर में होने वाले एशिया कप को पोस्टपोन कर दिया गया है, जो कि अब जून 2021 में होगा, तो वो श्रीलंका में आयोजित करने की घोषणा की गई है, जिसके पुष्टि एशियन क्रिकेट काउंसिल यानी एसीसी ने की है, जबकि 2022 में टूर्नामेंट पीसीबी में आ, कराया जाएगा। ऐसे में लगातार दो साल यह एशिया कप होगा। तो चलते हैं अगले सातवें प्रश्न पर। तो सातवां प्रश्न है वो है कि बीसीसीआई ने chief executive officer CEO dash का इस्तीफा मंजूर कर लिया है। तो इसका सही उत्तर है राहुल जौहरी। तो बीसीसीआई ने chief executive officer Rahul Johri का इस्तीफा मंजूर कर लिया है, जबकि राहुल जौहरी ने 27 दिसंबर को इस पद से इस्तीफा दे दिया था। जब आ, मीडिया रिपोर्टर के मुताबिक राहुल जौहरी पर गोपनीय जानकारी मीडिया को लीक करने का शक है। आठवें प्रश्न पर चलते हैं। तो खेल मंत्रालय के आदेश के बाद हॉकी इंडिया के अध्यक्ष ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। तो कौन है वो? वो है मोहम्मद मुश्ताक अहमद। तो खेल मंत्रालय के आदेश के बाद हॉकी इंडिया के अध्यक्ष मोहम्मद मुश्ताक अहमद ने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, जिसे हॉकी इंडिया की एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने मंजूर कर लिया है। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि लिवरपूल ने ब्राइटन को एक मैच में तीन एक से हराकर ईपीएल में सबसे तेज कितने मैच जीतने का रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका सही उत्तर है तीस मैच। तो प्रीमियम लीग का टाइटल अपने नाम कर चुकी लिवरपूल ने ब्राइटन को एक मैच में तीन एक से हराकर ईपीएल में सबसे तेज तीस मैच जीतने का रिकॉर्ड बनाया है। साथ ही लिवरपूल की चौदहवें मैच में रिकॉर्ड तेरहवीं जीत दर्ज की है। तो आज का जो दसवां प्रश्न है वो है कि यूरोपीय देशों के बाद किस देश ने हाल ही में पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की उड़ान पर रोक लगा दी है? तो इसका सही उत्तर है अमेरिका। तो यूरोपीय देशों के बाद अमेरिका ने भी पायलटों के फर्जी लाइसेंस और सुरक्षा उपायों में कमी को लेकर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की उड़ानों पर रोक लगा दी है, जबकि जबकि ई ए एस ए ने पाकिस्तान सरकार की विमानन कंपनी पर छः महीने के लिए रोक लगा दी है। तो दोस्तों, अब हम लोग 11 जुलाई के ऐतिहासिक घटनाओं के बारे में चर्चा करते हैं। तो उन्नीस सौ नवासी सोवा बाजार क्लब किसी फुटबॉल, सोवा बाजार क्लब किसी फुटबॉल टूर्नामेंट में भाग लेने वाला पहला भारतीय दल बना। 1921 मंगोलिया को चीन से आज़ादी मिली। 1930 ब्रैडमैन ने लीड्स में इंग्लैंड के खिलाफ एक दिन में 309 रन नौ रन बनाए। 1948 जेरूसलेम पर पहला हवाई हमला हुआ।
1973 पेरिस के निकट ब्राज़ील का बोइंग विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ, 122 लोगों की मौत हुई। 1977 मार्टिन लूथर किंग जूनियर को मेडल ऑफ फ्रीडम से सम्मानित किया गया। उन्नीस अमरीकी अंतरिक्ष प्रयोगशाला स्काई लैब धरती पर गिरी। यह हिंद महासागर और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में गिरी। इसके गिरने से पहले पूरी दुनिया में कयास लगाए जा रहे थे कि यह धरती पर कहाँ गिरेगी और कितना नुकसान होगा। उन्नीस सौ पंचानवे अमेरिका एवं वियतनाम के बीच कूटनीतिक रिश्ते बने। उन्नीस सौ पंचानवे ही बोस्निया में सात हज़ार से ज़्यादा लोगों का नरसंहार हुआ। 2002 शांग चांग शांग दक्षिण कोरिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी। 2006 मुंबई की लोकल रेलगाड़ियों में सिलसिलेवार बम धमाके हुए। तो दोस्तों, ये 11 जुलाई का करंट अफेयर और ऐतिहासिक बिंदु थे। तो हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करें और लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह के सभी ज़रूरी सूचनाएँ और इन्फॉर्मेशन और वीडियो, आवश्यक वीडियो आपको मिलती रहें। तो मिलते हैं अगले करंट अफेयर के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।